मेरा पहला सवाल जाता है वरुण पुरोहित जी को, Congress के नेता हैं। और वरुण पुरोहित जी, rahul gandhi मोहब्बत की दुकान खोल रहे थे, लेकिन क्या बात है कि चुनाव पर तो जाकर मोहब्बत की दुकानों की बात कर जब सनातन को मिटाने की बात आती है, जब तेलंगाना का डीएनए आपको बेहतर लगता है बिहार से, तब rahul gandhi गायब हो जाते हैं, चुप हो जाते हैं, कुछ नहीं कहते। क्या कहीं ना कहीं ये मोहब्बत की दुकान में नफरत का सामान बिक रहा है?
नाविका जी आपको प्रणाम। मोहब्बत की दुकान हमारी कंटिन्यू है पूरे देश के अंदर। जैसी नफरत मोदी सेंट्रिक भारतीय जनता पार्टी देश में बनाना चाहती है माहौल हिंदू मुस्लिम। अभी आपने एक मंत्री जी का सुनाया स्टेटमेंट, वो क्या कह रहे थे, गोली मार दो डैश डैश को। इस प्रकार के तो मंत्री हैं। गृह मंत्री का बेटा किसानों को रौंद देता है फिर भी वो गृह मंत्री रहते हैं। किसी पे बलात्कार का आरोप रहता है वो भी केंद्रीय मंत्री बना रहता है और साथ के साथ बलात्कारियों को केस वापस लेते हैं, फिर उसको योगी मॉडल कहा जाता है। ऐसे देश में हम जी रहे हैं, इसलिए आवश्यकता थी भारत जोड़ो यात्रा की और मोहब्बत की दुकान की। हम आज भी मोहब्बत की दुकान खोल रहे हैं, गांव-गांव खोल रहे हैं। चुनाव हम हारे नहीं है, तीनों राज्यों में वोट भी हमारे अच्छे आए, सीटें भी अच्छी आई हैं। मोदी मैजिक चलता तो जीरो होती है, ऐसी बात नहीं है। ये प्रोपोगंडा जो क्रिएट किया जा रहा है ये गलत है। Congress ना पहले कभी ऐसी बातें करती थी ना आज करती है। अब ये बात आती है india alliance पे कि DMK is a part of India alliance, इसलिए उन पार्टनर्स के लिए आप कह रहे हो ऐसे स्टेटमेंट क्यों देते हैं? जिन्होंने दिए कुछ ने तो माफी मांग ली, बाकी कुछ भी कोई भी देता है उसकी हम निंदा करते हैं, उसका हमारी तरफ से भर्त्सना करते हैं। किंतु देश का कोई बड़ा नेता जाके दक्षिण कोरिया में कई वर्ष पूर्व कहता है कि भारत में पैदा लेने से, पैदा होने से शर्म आती है, ये किस श्रेणी में आएगा? किसी माता को आप जर्सी गाय बोलते हो, किस श्रेणी में आएगा? विदेशी माता से उत्पन्न कोई संतान नहीं बन सकता, डैश डैश डैश।
वरुण पुरोहित जी, रेवंत रेड्डी जो मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं तेलंगाना के, जो कहते हैं तेलंगाना का डीएनए बिहार के डीएनए से बेहतर है, सुपीरियर है, ये क्या india alliance के हैं या Congress पार्टी के हैं?
मैं पूरे सेंटेंसेस बोलना नहीं चाहता हूं, उसको किस श्रेणी में आएगा? जी जी।
पहले तो ये तय कर लीजिए। तब तक मैं चलती हूं Sudhanshu Trivedi जी के पास। Sudhanshu Trivedi जी, अब जवाब दीजिए वरुण पुरोहित जी का, जो अब भी कहते हैं कि मोहब्बत की दुकानें खुली हुई हैं।
देखिए, मोहब्बत की तथाकथित दुकान में कितने जहर बुझे सामान हैं ये पूरे देश को दिखाई पड़ रहा है। और आज से क्यों, जब इनकी तथाकथित भारत जोड़ो यात्रा थी तो बताइए, केरल में शुरू हुए थे तो वहां वो सज्जन मिले थे जिन्होंने बीफ पार्टी की थी। उसके बाद तमिलनाडु में आए थे तो याद है आपको जॉर्ज पुनिया, जिसने कहा था कि भारत माता को वो इतना इतना अपवित्र मानता है कि जूता इसलिए पहनता है कि उसके पैर न टच हो जाएं। फिर आइए, आप जब कर्नाटक में आए थे तो आपके सतीश जारकीहोली उस समय कार्यकारी अध्यक्ष थे, आज मंत्री हैं, क्या बोले थे कि हिंदू शब्द बहुत गंदा है और जाने क्या क्या। और फिर वो तो छोड़िए, नफरत की दुकान में हिंदुत्व की कब्र खुदने से लेके और अभी जो कुछ इरेडिकेशन ऑफ समातन, यहां यह विषय नहीं है। अगर आप कह रहे हैं पुरोहित जी, समस्या जानते हैं क्या है कि मध्य प्रदेश में कमलनाथ जी हिंदू राष्ट्र का भी बचाव करते नजर आएंगे और तमिलनाडु में हिंदू धर्म का समूल नाश की कॉन्फ्रेंस यानी इरेडिकेशन ऑफ sanatana dharma, उसका ही बचाव करते नजर आएंगे। जब आप लोग इतने मुखौटे ओढ़ के आना चाहते हैं कि उत्तर में कुछ और दक्षिण में कुछ, तब समस्या होती है। और वैसे मैं एक बात और व्यवहारिक दृष्टि से कह दूं, जो रेवंत रेड्डी जी ने बोला वो आपत्तिजनक भर्त्सना योग तो है ही, परंतु इस देश में एक और बात समझिए, हम इतने पुराने प्राचीन राष्ट्र हैं, इतना क्रिस क्रॉस हुआ है, ये जो क्षेत्रवाद की बात करते हैं सारी बात खत्म हो जाती है। मान्यवर, बाला साहब ठाकरे जी के पिताजी प्रबोधनकर ठाकरे जी ने पुस्तक लिखी थी जिसके अनुसार ठाकरे जो वंश है उसका उद्गम मगध से था, आज के बिहार से। वहीं उत्तराखंड से लेके और पंजाब तक जो जोशी और पंत पाए जाते हैं ये सब मूलतः महाराष्ट्र के हैं, जो मुगल काल में ऊपर आके आए। अब बताइए, ममता बनर्जी जी जो हैं, बंगाल में जो लोग बनर्जी, चटर्जी, मुखर्जी, गांगुली और भट्टाचार्य हैं, ये सब लोग ओरिजिनल उत्तर प्रदेश के मध्य से आए हुए हैं। आप बताइए, दक्षिण से शंकराचार्य जी केरल के थे और उनकी समाधि जाकर केदारनाथ में है। यह है भारत का National Integration. मगर अफसोस कि यहां पे कुछ लोग ऐसे हैं जो जानते हैं किस चीज में विश्वास करते हैं। वो एक समुदाय को तो इस कदर एकजुट रखना चाहते हैं कि फिलिस्तीन और हमास तक एकजुट करके रखो, और दूसरे समुदाय को उत्तर दक्षिण में बांट के रखो, डीएनए में बांट के रखो, तमिल हिंदी में बांट के रखो, अगड़े पिछड़े में बांट के रखो, एक को बांट के रखो, काट के रखो और दूसरे को जोड़ के रखो। यह समस्या है। परंतु भारत की प्रबुद्ध जनता भली बात ही समझती है और तीनों राज्यों के चुनावों में उसका कोई ना कोई एक संकेत भी भारत के मतदाताओं ने दिया है।